बड़वानी जिले में बिक रहे नकली खाद बीज पर कार्रवाई और इंदिरा सागर परियोजना की नहरों से किसानों को पानी दिए जाने की मांग को लेकर भारतीय किसान संघ के बैनर तले किसानों ने कलेक्टर कार्यालय पहुंचकर मुख्यमंत्री के नाम सौंपा ज्ञापन। ज्ञापन में किसानों ने मांग की है कि जिले में धड़ल्ले से नकली खाद बीज की बिक्री हो रही है। कुछ दिन पूर्व प्रशासन के द्वारा सोसाइटी पर कार्रवाई कर नकली खाद भी पकड़ा है। उसके बावजूद जिले में धड़ल्ले से नकली खाद और बीज की बिक्री हो रही है। वहीं बारिश नहीं होने के कारण किसानों के खेतों में पानी की कमी आ गई है। ऐसे में इंदिरा सागर परियोजना की नहरों में पानी छोड़कर किसानों को पानी दिया जाना चाहिए। वहीं किसानों ने राजपुर के पशु बाजार को फिर से शुरू करने की मांग भी की है। पशु बाजार बंद होने से किसानों को कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। ज्ञापन देने के दौरान भारतीय किसान संघ के सदस्यों सहित बड़ी संख्या में किसान मौजूद रहे। सेंधवा लायंस कम्युनिटी हॉल में रक्तदान शिविर का हुआ आयोजन, 50 यूनिट हुआ रक्तदान। सालसा जबलपुर के निर्देश एवं जिला एवं सत्र न्यायाधीश के मार्गदर्शन में तहसील विधिक सेवा प्राधिकरण के द्वारा किला परिसर स्थित लायंस कम्युनिटी हॉल में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें बड़ी संख्या में शहरवासी अभिभाषक और न्यायालयीन कर्मचारियों ने रक्तदान किया। शिविर में 50 लोगों ने रक्तदान किया। रक्तदान करने वालों को न्यायाधीश गणों के द्वारा प्रमाण पत्र प्रदान किए गए। रक्तदान शिविर में तहसील विधिक सेवा प्राधिकरण के पैरालीगल वॉलंटियर सुभाष चंद्र बोस रक्तदान समिति के सदस्य, मानव सेवा समिति, मदद कमेटी, शाह मिस्किन रक्तदान कमेटी, प्राइवेट डॉक्टर एसोसिएशन आदि का महत्वपूर्ण योगदान रहा।
सेंधवा ग्राम पंचायतों में नियुक्त मोबिलाइजरों ने एसडीएम कार्यालय और जनपद कार्यालय में दिया ज्ञापन। नियुक्ति के आधार पर ग्राम पंचायतों में कार्य करवाने की करी मांग। विकासखंड की विभिन्न ग्राम पंचायतों में पैसा अधिनियम के तहत नियुक्त हुए मोबिलाइजरों ने दोपहर में जनपद और एसडीएम कार्यालय पहुंचकर एसडीएम के नाम ज्ञापन दिया, जिसमें उन्होंने मांग की कि राज्य शासन द्वारा भर्ती प्रक्रिया के तहत हमें नियुक्त किया गया है, नियुक्ति पत्र भी जारी कर दिए हैं, उसके बावजूद हमें ग्राम पंचायतों में काम नहीं दिया जा रहा है। मंडला जिले में कुछ स्वच्छता हितग्राहियों के द्वारा उच्च न्यायालय में सिटीजन दायर की गई है। कोरोना महामारी के कारण उच्च न्यायालय द्वारा कोई निर्णय नहीं लिया जा रहा है, ऐसे में हमें भी कोई कार्य नहीं मिल रहा है। मोबिलाइजर ने ज्ञापन देकर नियुक्ति और ज्वाइनिंग के आधार पर दिशा निर्देश जारी कर पंचायतों में कार्य करवाने और मानदेय देने की गुहार लगाई है। पीथमपुर एशिया के सबसे बड़े ऑटोमेटिक ऑटो टेस्टिंग ट्रैक का केंद्रीय उद्योग मंत्री एवं प्रदेश के उद्योग मंत्री ने किया ई लोकार्पण। औद्योगिक क्षेत्र के सेक्टर तीन में स्थित एशिया के सबसे बड़े ऑटोमेटिक ऑटो टेस्टिंग ट्रैक का आज केंद्रीय भारी उद्योग मंत्री प्रकाश जावड़ेकर और प्रदेश के उद्योग मंत्री राज्यवर्धन सिंह दत्ती गांव के द्वारा लोकार्पण किया गया। ऑटो टेस्टिंग ट्रैक करीब तीन हजार एकड़ जमीन में फैला हुआ है। केंद्र सरकार द्वारा करीब तेरह हजार करोड़ की लागत से इस ट्रैक को बनाया गया है। इस ट्रैक पर सिक्स लेन और आठ लेन सड़क को लेकर को करीब 11 किलोमीटर लंबाई में बनाया गया है। ट्रैक पर 200 से 400 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गाड़ियों का टेस्ट किया जाएगा। इस ऑटो टेस्टिंग ट्रैक पर देश और विदेश से ऑटोमोबाइल सेक्टर की गाड़ियां टेस्टिंग के लिए आएगी, जिन्हें ट्रायल में पास होने पर नोट्रिक्स संस्था के द्वारा सर्टिफिकेट प्रदान किया जाएगा। उसके बाद मार्केट में गाड़ियां लॉन्च की जाएगी।